Hello everyone, welcome to our channel cosystudy. आज हमारा simplification tricks में है maximum और मिनिमम। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button and उसके बगल वाला बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि आप हमारी अपकमिंग वीडियो से नोटिफाइड रहें। तो अब maximum और मिनिमम में टाइप थ्री जो होता है, तो इसमें है root eight plus root five, दूसरी संख्या है root seven plus root six, तीसरी संख्या है root ten plus root three और चौथे नंबर है root eleven plus root two. आपको इन चारों को देख के बताना है कि इन चारों में सबसे बड़ा कौन है और सबसे छोटा कौन है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इनको ऐड करिए। Eight plus five thirteen, six plus seven thirteen, ten plus three thirteen, eleven plus two thirteen. चारों का सम बराबर है। आप पे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन ऐसे ही डिजाइंड हुए रहते हैं जिनका सम बराबर होगा। तो अब आपको जस्ट क्या करना है, आपको इनका मल्टीप्लीकेशन करना है। तो एट फाइव ज़ा फोर्टी, फर्स्ट वाले का हो गया फोर्टी, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, टेन थ्री ज़ा थर्टी, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू। तो अब आपको देखना है जिसका मल्टीप्लिकेशन सबसे बड़ा होगा वो आपकी maximum होगी और जिसका मल्टीप्लिकेशन सबसे छोटा होगा वो आपकी मिनिमम होगी। तो सबसे बड़ा मल्टीप्लाई है इसका फोर्टी और सबसे छोटा है इसका, तो सबसे बड़ी कौन सी maximum हो गई आपकी पहली वाली और मिनिमम हो गई आपकी लास्ट वाली। टाइप फोर है आपका, सेम पहले क्वेश्चन जैसा था, बस इसमें नेगेटिव में आपको वैल्यूज दी हैं root eleven minus root nine, root nine minus root seven, root seven minus root five और root five minus root three. तो इसमें भी आप केवल इसका इसका जब करेंगे तो ये टू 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 और टू, डिफरेंस सबका डिफरेंस टू आ रहा है। तो अब इसमें क्या करना है, ये भी सेम करेंगे आप, सबका मल्टीप्लाई करेंगे। Eleven nine are ninety nine, sixty three, thirty five and fifteen. पहले वाले क्वेश्चन में देखा था जब हमने पॉजिटिव वाला था तो जिसका मल्टीप्लिकेशन सबसे ज़्यादा था वो सबसे बड़ी थी, बट जब क्वेश्चन नेगेटिव नेगेटिव में होता है तो उसमें क्या होता है, जिसका मल्टीप्लिकेशन सबसे कम होता है वो आपकी maximum नंबर होती है और जिसका मल्टीप्लिकेशन आपका सबसे ज़्यादा होता है वो आपकी minimum value, मिनिमम सबसे छोटी नंबर होती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।